आज हम परमेश्वर के वचन से जानेंगे एक बहुत बड़े गहराई को, बहुत बड़े रहस्य को। और यहाँ पर परमेश्वर के वचन में लिखा है मरकुस नौ अध्याय और उसका उनचास आयत में, फोर्टी नाइन में, क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। हर एक जन, यहाँ पर परमेश्वर का वचन हर एक लोगों से कह रहा है, विश्वासियों से भी कह रहा है जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करते हैं, और अविश्वासियों अविश्वासियों से भी कह रहा है जो प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास नहीं करते। हर एक जन का मतलब पृथ्वी में जितने भी लोग हैं उन सब के लिए ये वचन है, सबके लिए कह रहा है परमेश्वर का वचन। तो प्रश्न ये उठता है, आग से कौन सा चीज़ नमकीन होता है? यदि हम आग में किसी भी चीज़ को डालते हैं तो वो जल जाता है, भस्म हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि आग से नमकीन किया जाएगा, तो भाई आग से क्या चीज़ नमकीन होगा? तो ये जो आग है किस तरह नमकीन करेगा, कैसे नमकीन करेगा, इसे हम अभी जानेंगे। तो यहाँ पर दो बातें निकलकर सामने आती है। एक तो ये है कि यहाँ पर जो परमेश्वर का वचन कह रहा है ये न्याय के दिन के विषय में कह रहा है, न्याय के दिन, न्याय के दिन के बारे में नर्क की आग को दर्शा रहा है। नर्क की आग वहाँ पर नमकीन किया जाएगा लोगों को। कैसे नमकीन किया जाएगा इसे हम अभी जानेंगे तुरंत। और दूसरा ये है कि मसीह लोग कैसे नमकीन होंगे आग से। तो भले ही आज <clears throat> कुछ लोग कहते हैं कि हमें आग का बपतिस्मा दे, आग का बपतिस्मा दे, तो मैं आपको यही बता देना चाहता हूँ कि अभी आग का बपतिस्मा नहीं हुआ है, अभी आग का बपतिस्मा बाकी है। आग का बपतिस्मा होगा न्याय के दिन में, जब प्रभु यीशु मसीह धधकती हुई आग में स्वर्ग से प्रकट होगा, उसी दिन आग का बपतिस्मा होगा। भले ही आज कुछ लोग कहते हैं कि आग का बपतिस्मा हो चुका है या आग का बपतिस्मा चाहिए, तो आग का बपतिस्मा न्याय के दिन, न्याय के दिन में होगा। परंतु अभी जो हमारा विषय ये है कि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा, तो ये नर्क के विषय में बता रहा है, नर्क की आग के विषय में। तो हम आग के बपतिस्मा के बारे में फिर कभी सीखेंगे, फिर कभी जानेंगे कि किस तरह आग का बपतिस्मा होगा, कैसे आग का बपतिस्मा होगा। क्योंकि अभी जल से बपतिस्मा, पवित्र आत्मा से बपतिस्मा हो चुका है और अभी जल से बपतिस्मा चल रहा है। जो कोई भी प्रभु यीशु मसीह के नाम में बपतिस्मा ले, लेता है उसे पवित्र आत्मा का दान दिया जाता है, अनंत जीवन गिफ्ट में दिया जाता है महान परमेश्वर की ओर से। लेकिन अभी आग का बपतिस्मा बाकी है। वैसे इस विषय पर मैंने प्रचार किया था और इसे मैंने अपने पहले बाइबल स्टडी में बताया भी था, लेकिन फिर मैं इसे और आपको अच्छे से एक्सप्लेन करके फिर आने वाले वीडियो में कभी बताऊंगा। तो अभी हम बात करेंगे हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा, जो नर्क के विषय में कहता है, हम इसके बारे में बात करेंगे। तो इसे समझने के लिए हम मत्ती रचित सुसमाचार और उसका पाँच अध्याय और उसका तेरह आयत में जब हम पढ़ते हैं तो यहाँ पर परमेश्वर के वचन में लिखा है, तुम पृथ्वी के नमक हो, परंतु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए तो हम पृथ्वी के नमक कैसे हो गए? हमें नमकीन किसने बनाया? हमें परमेश्वर के महिमा के योग्य किसने बनाया? तो परमेश्वर के वचन ने बनाया है। इस आयत को हमें समझने के लिए मरकुस नौ अध्याय और उसका पचास आयत एक बार फिर से पढ़ेंगे। और यहाँ पचास में लिखा है, नमक अच्छा है। नमक मतलब परमेश्वर का वचन अच्छा है। अच्छा सिर्फ परमेश्वर का वचन है जो हमें अच्छा बनाता है। हम तो बुरे थे लेकिन हमें अच्छा बनाया परमेश्वर के वचन ने। और इसी विषय पर परमेश्वर का वचन कह रहा है कि नमक तो अच्छा है। नमक अच्छा है मतलब परमेश्वर का वचन अच्छा है। तो ये नमक परमेश्वर का वचन है जो हमारे जीवन को नमकीन बना देता है, एक जायकेदार, एक स्वादिष्ट नुमा भोजन बना देता है। ये परमेश्वर का वचन हमें प्रार्थना करना सिखाता है, परमेश्वर का वचन हमें परमेश्वर का महिमा करना सिखाता है, परमेश्वर का वचन हमें आराधना करना सिखाता है। महान परमेश्वर का पवित्र वचन हमें गीत गवाना, मतलब आत्मिक गीत, परमेश्वर के महिमा के लिए गीत गवाना सिखाता है। परमेश्वर का वचन हमें परमेश्वर के मार्ग में चलना सिखाता है, परमेश्वर के बारे में बताता है परमेश्वर का वचन। तो ये हमारे जीवन को ये परमेश्वर का वचन परमेश्वर के योग्य बना देता है।
हम जहाँ भी जाते हैं तो हम अधिक से अधिक परमेश्वर के वचन की बात करते हैं, परमेश्वर के योग्य या परमेश्वर की इच्छा के अनुसार बात करते हैं, क्योंकि ये सारे कार्य परमेश्वर के वचन ने किए हैं। बाइबल में जो सबसे अच्छा आयत है वो ये है, मसीह के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसने दो। तो ये परमेश्वर का वचन इसलिए कहता है हमें कि जब ये वचन हमारे हृदय में रहेगा तो हमारा जीवन परमेश्वर की इच्छा के अनुसार होगा, परमेश्वर के योग्य होगा। तो परमेश्वर का वचन ही नमक है जो हमारे जीवन को नमकीन बनाता है। अब यहाँ पर कह रहा है तुम पृथ्वी के नमक हो। अब हम नमकीन बन गए, हम जिसके साथ भी उठेंगे बैठेंगे, जिससे बातचीत करेंगे, तो अवश्य है कि ये नमकपन, ये खारापन, ये नमकीन उन्हें भी लगेगा। तो हम जिससे भी मिलेंगे जुलेंगे, जिसके साथ उठेंगे बैठेंगे, तो अवश्य है कि उसका जीवन भी नमकीन हो जाएगा। तो ये नमक है परमेश्वर का वचन, और इस नमक को हमने अपने हृदय में, अपने जीवन में जगह दिया, तो हमारा जीवन नमकीन हो गया और साथ ही साथ हम खुद भी नमक बन गए। अब नमक कैसे बन गए? हम ज़्यादातर परमेश्वर की ही बात करते हैं लोगों से, प्रभु यीशु मसीह के बारे में बात करते हैं, प्रभु यीशु मसीह के वचन के बारे में बात करते हैं। फेसबुक में या व्हाट्सएप में हम अधिक से अधिक परमेश्वर के वचन को शेयर करते हैं, परमेश्वर के बारे में लोगों को लोगों को बताते हैं। यदि हम किसी से मिलते हैं, जुलते हैं, या अपने रिश्तेदारों से या अपने दोस्त यारों से, यहाँ या फिर जहाँ पर हम काम करते हैं वहाँ, तो हम खासकर प्रभु के बारे में बात करते हैं। तो यही कह रहा है परमेश्वर का वचन कि तुम पृथ्वी के नमक हो। मतलब हम जिससे भी मिलेंगे जुलेंगे तो हम नमक हैं, तो हम किसी से मिलते हैं या जुलते हैं, किसी से बातचीत करते हैं, तो अवश्य है कि ये नमकपन, ये नमक का जो स्वाद है उन्हें भी लग जाएगा। मतलब हम दूसरों के जीवन को भी नमकीन बना सकते हैं। ये कह रहा है परमेश्वर का वचन, तुम पृथ्वी के नमक हो, परंतु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए तो वह फिर किस वस्तु से नमकीन किया जाएगा। अब यहाँ पर एक बहुत बड़ा गहराई का बात है, बहुत बड़ा रहस्य का बात है। परंतु यदि नमक का स्वाद जाता रहे तो फिर वह किस वस्तु से नमकीन किया जाएगा। इस वचन को हम किसी को बार बार बता रहे हैं, किसी को बार बार सिखा रहे हैं या किसी को बार बार सुना रहे हैं परमेश्वर के वचन को, लेकिन उनका जीवन नमकीन नहीं हो रहा है, उनका जीवन परमेश्वर के योग्य नहीं बन रहा है।
उदाहरण के लिए इस वचन को यदि हम रोज़ पढ़ रहे हैं, रोज़ सुन रहे हैं, हर रविवार वर्शिप में जाते हैं, चर्च में जाते हैं, या यूट्यूब के माध्यम से या फेसबुक के माध्यम से हम परमेश्वर के प्रचार को सुनते हैं, परमेश्वर के लोगों को द्वारा, लोगों के द्वारा परमेश्वर के जो दास होते हैं जिसे हम आज के समय में पास्टर कहते हैं, कुछ लोग पास्टर कहते हैं, उनके द्वारा हम सुनते हैं, लेकिन फिर भी हमारा जो जीवन है वो बदल नहीं रहा है। हम रोज़ परमेश्वर के वचन को सुन रहे हैं, रोज़ बाइबल पढ़ रहे हैं, फिर भी हमारा जीवन वही का वही है, परमेश्वर के योग्य बन नहीं पा रहा है। परमेश्वर के वचन को सुनने के बावजूद, परमेश्वर के वचन को जानने के बावजूद, और इसी विषय में परमेश्वर का वचन कह रहा है, परंतु यदि नमक का स्वाद बिगड़ जाए, मतलब परमेश्वर के वचन को सुनकर भी, परमेश्वर के वचन को जानकर भी हमारा चाल चलन बिगड़ गया है, हमारा स्वभाव बिगड़ गया है, हमारे जीवन जीने का शैली बिगड़ गया है। मतलब परमेश्वर के वचन को सुनने के बावजूद हम गाली देते हैं, जबकि गाली अलाउ नहीं है परमेश्वर के वचन में, ये श्राप के अधीनता में है गाली देने वाले। परमेश्वर के वचन को सुनने के बावजूद हम परमेश्वर के योग्य नहीं बन पा रहे हैं। हम लड़ाई झगड़े में जीवन बिता रहे हैं, छल कपट जलन में जीवन बिता रहे हैं, हम चोरी कर रहे हैं, डाका डाल रहे हैं या घूस ले रहे हैं, या फिर एक प्रकार से कहें कि परमेश्वर के खिलाफत हम काम कर रहे हैं। कब? परमेश्वर के वचन को रोज रोज सुनने के बावजूद, चर्च जाने के बावजूद, परमेश्वर की संगति करने के बावजूद हमारा स्वाद बिगड़ चुका है। तो कह रहा है तो वह फिर किस वस्तु से नमकीन किया जाएगा? जब परमेश्वर का वचन हमें बदल नहीं पाया तो हमें कोई बदल नहीं पाएगा। परमेश्वर का वचन जो नमक है हमें नमकीन नहीं कर पाया तो कोई चीज़ हमें नमकीन नहीं कर पाएगा। फिर वह किसी काम का नहीं, केवल इसके कि बाहर फेंका जाए और मनुष्यों के पैरों तले रौंदा जाए। परमेश्वर का वचन कह रहा है फिर वो किसी काम का नहीं है। मतलब हम परमेश्वर के वचन को सुनकर हमारा जीवन नहीं बदल रहा है, हम फिर भी गालियां देते हैं या झगड़ा करते हैं या फिर लड़ाई करते हैं या फिर घूस लेते हैं या फिर मारपीट करते हैं या फिर शराब पीते हैं, गांजा पीते हैं, सिगरेट पीते हैं या फिर जुआ खेलते हैं। तो परमेश्वर का वचन कह रहा है कि वो किसी काम का नहीं है। जिसे मतलब परमेश्वर का वचन नहीं बदल सका उसे कोई नहीं बदल सकता। कह रहा है कि वह फिर किसी काम का नहीं है, इसके कि वह बाहर फेंका जाए। कहाँ से बाहर फेंका जाए? स्वर्ग राज्य से बाहर फेंका जाए, कलीसिया से बाहर फेंका जाए और मनुष्यों के पैरों तले रौंदा जाए। मतलब न्याय के दिन में उन्हें नर्क की आग में डाला जाएगा, जो इस तरह से काम करते हैं, जिन्हें परमेश्वर का वचन नहीं बदल सकता, उन्हें कोई नहीं बदल सकता।
जिन्हें परमेश्वर का वचन नमकीन नहीं कर सकता, क्योंकि परमेश्वर का वचन नमक है। और यदि ये नमक नमक को खाकर या नमक को चख कर भी हम नमकीन नहीं हो पा रहे हैं तो हमारा जगह केवल स्वर्ग राज्य के बाहर होगा और मनुष्यों के पैरों तले रौंदा जाए। इस वाक्य को हम समझें। दूसरा ये है मरकुस नौ अध्याय और उसका पचास आयत जो हमने अभी पढ़ा। नमक अच्छा है। अब यहाँ पर कह रहा है कि नमक अच्छा है, परमेश्वर का वचन बहुत अच्छा है। अच्छा है परमेश्वर का वचन, हमारे जीवन को बदलने के लिए संपूर्ण रूप से अच्छा है। पर यदि नमक का स्वाद जाता रहे, नमक का स्वाद जाता रहे, मतलब इस परमेश्वर के वचन को हम सुनकर हमारे जीवन में परमेश्वर का योग्यता नहीं आ रहा है, नमक का स्वाद जाता रहे। उदाहरण के लिए यदि हम कुछ सब्जी बना रहे हैं, आलू की सब्जी, भिंडी की सब्जी, किसी भी सब्जी ले लीजिए, कोई सा भी सब्जी ले लीजिए और उसमें नमक डालते रहिए, डालते रहिए, डालते रहिए, लेकिन वो सब्जी नमकीन नहीं हो रहा है, तो फिर आप क्या करोगे? बिना नमक के सब्जी खाने योग्य नहीं रहता। थोड़ा बहुत चक्कर छोड़ देंगे और उसके बाद उसे फेंक देंगे। यदि हम कोई सा भी सब्जी बनाते हैं और उसमें नमक डाल रहे हैं, डाल रहे हैं, डाल रहे हैं और वो सब्जी नमकीन नहीं हो रहा है, उसमें नमक का स्वाद नहीं आ रहा है, तो आदमी फिर क्या करेगा? सब्जी बनाने वाला क्या करेगा? सब्जी को तो थोड़ा चखेगा, फिर उसे फेंक देगा। ठीक वैसे ही हम परमेश्वर के वचन को सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, सुन रहे हैं, लेकिन ये हमारे जीवन को नमकीन नहीं बना पा रहा है। तो इसमें परमेश्वर के वचन का गलती नहीं है। नमक तो अच्छा है कह रहा है, परमेश्वर का वचन तो अच्छा है, लेकिन परमेश्वर के वचन को हम सुनकर अपने जीवन को परमेश्वर के योग्य नहीं बना पा रहे हैं। हम परमेश्वर से रोज़ प्रार्थना नहीं करते, परमेश्वर की संगति नहीं करते, हम कलीसिया अटेंड नहीं करते, चर्च नहीं जाते, हम परमेश्वर की महिमा के लिए गीत नहीं गाते, परमेश्वर का भय नहीं मानते। तो ये कह रहा है, परमेश्वर का वचन कह रहा है, पर यदि नमक का स्वाद जाता रहे तो उससे किससे नमकीन करोगे? हम तो जो प्रभु में जो लोग हैं, जो मसीही लोग हैं, हम स्वयं परमेश्वर के नमक हैं। आ, हम दूसरों के जीवन को नमकीन बना सकते हैं, लेकिन हमारा ही स्वाद बिगड़ गया है, हमारा ही चाल चलन, हमारा स्वभाव, हमारा जीवन बिगड़ गया है, तो फिर उससे किससे नमकीन करोगे?
जिसे परमेश्वर का वचन नहीं बदल सकता, उसे कोई भी नहीं बदल सकता। जब हम परमेश्वर के वचन को सुनकर हम प्रार्थना में मन नहीं लगाते, बाइबल पढ़ने में मन नहीं लगाते, वचन के सुनने में मन नहीं लगाते, कलीसिया की संगति करने में, प्रभु के लोगों की संगति करने में मन नहीं लगाते, तो फिर हम और किस चीज़ से सुधर सकते हैं? तो ये जो 49 आयत है, उनचास आयत, ये कह रहा है क्योंकि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। अब आग से नमकीन किया जाएगा मतलब आज हम चलो ठीक है परमेश्वर के वचन को सुनने के बावजूद हम परमेश्वर की महिमा नहीं कर रहे हैं, हम चर्च अटेंड नहीं करते, परमेश्वर की संगति करने हम कलीसिया में नहीं जाते, बाइबल पढ़ने में मन नहीं लगाते, प्रार्थना करने में मन नहीं लगाते, हम जो गलत जो जीवन है, गलत स्वभाव, गाली गलौज, लड़ाई झगड़ा, शराब, जुआ, चिट्टी, गुटखा, तंबाकू, सिगरेट, गांजा, ये सबको नहीं छोड़ पा रहे हैं परमेश्वर के वचन को सुनने के बावजूद, तो फिर उससे किससे नमकीन करोगे? तो फिर क्या होगा? नमकीन कब होगा? नर्क की आग में जाने के बाद। नर्क की आग में जाने के बाद नमकीन होगा। जब अब न नर्क की आग में जाने के बाद इंसान नमकीन कैसे होगा? जब नर्क में लोगों को डाला जाएगा, आग की झील में लोगों को डाला जाएगा, आ, उस धधकती हुई आग में जब डाला जाएगा, तो उस समय लोग प्रार्थना करेंगे कि हे परमेश्वर मुझे बचा ले। उस समय लोग परमेश्वर से विनती करेंगे कि हे महान परमेश्वर मुझे बचा ले। उस समय लोग महान परमेश्वर से कहेंगे प्रभु हमने गलती किया, हमें क्षमा कर दे। आज भले ही गलती की माफ़ी नहीं मांगेंगे कि परमेश्वर मैंने पाप किया मुझे क्षमा कर दे, आज भले ही नहीं कहेंगे, लेकिन जब नर्क की आग में डाला जाएगा तो लोग दिन रात परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे। अभी परमेश्वर का वचन कह रहा है कि निरंतर प्रार्थना में लगे रहो, तो शायद आज हम ध्यान नहीं दे रहे हैं, हम निरंतर प्रार्थना में नहीं लगे हैं। हमारे जीवन का 98% भाग हम अपने खुद के काम में बिता देते हैं और 2% भी बड़ा मुश्किल से देते हैं परमेश्वर को। लेकिन परमेश्वर का वचन कह रहा है पहला पहला थिस्सलुनीकियों पाँच अध्याय और उसका सत्रह आयत में, सोलह सत्रह आयत में, प्रभु में सदा आनंदित रहो, सदा आनंदित रहो, निरंतर प्रार्थना में लगे रहो। हम सोचते हैं कि एक मिनट परमेश्वर से प्रार्थना कर ली बहुत है, चलिए ठीक है, बहुत अच्छा बात है, हम एक मिनट भी परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो परमेश्वर को बहुत अच्छा लगता है। लेकिन जब हम नर्क की आग में जब डाले जाएंगे तो रात दिन परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे, हे परमेश्वर मुझे आग की पीड़ा से बचा ले, हे परमेश्वर मुझे इस सज़ा से बचा ले। उस समय लोग आग में रहकर परमेश्वर की आराधना करेंगे, परमेश्वर की महिमा करेंगे, परमेश्वर से बार बार अनंत जीवन की भीख मांगेंगे। इसलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। आज लोगों को इसलिए सुसमाचार सुनाया जा रहा है कि लोगों का जीवन नमकीन हो। नमकीन का अर्थ है कि परमेश्वर के योग्य हो। किसके द्वारा? नमक के द्वारा, परमेश्वर के वचन के द्वारा। इसलिए आज बहुत लोगों को सुसमाचार सुनाया जाता है, प्रभु यीशु मसीह के बारे में बताया जाता है। परमेश्वर चाहता है कि हर एक लोग सुसमाचार सुने। जैसा कि हम मत्ती चौबीस अध्याय में पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा है, और राज्य का यह सुसमाचार सारे जगत के लोगों को प्रचार किया जाएगा, तब अंत आ जाएगा। तो आज फेसबुक के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से प्रभु यीशु मसीह का प्रचार किया जा रहा है, प्रभु यीशु मसीह के बारे में लोगों को बताया जा रहा है, ताकि ये सुसमाचार हर एक लोगों तक पहुँचे और हर एक लोगों का जीवन नमकीन हो, एक उसमें स्वाद हो, नमक का स्वाद हो, जो परमेश्वर का वचन है। तो आग में रहकर परमेश्वर से प्रार्थना करना अच्छा है, या फिर हम अभी रहकर परमेश्वर के वचन के अनुसार अपने जीवन को बिताकर प्रार्थना करें, ये अच्छा है। तो आग में रहकर प्रार्थना करने से बेहतर है, आग में रहकर परमेश्वर परमेश्वर की महिमा करने से बेहतर है कि हम उसमें जाने से पहले ही यहीं पर परमेश्वर की महिमा करें, यहीं पर परमेश्वर की आराधना करें, इसी पृथ्वी में रहकर परमेश्वर के योग्य जीवन बिताएं, इसी पृथ्वी पर रहकर परमेश्वर की इच्छा के अनुसार चलें। जैसा कि हम पढ़ते हैं मत्ती मत्ती में प्रभु यीशु मसीह ने कहा है, जब प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेलों को प्रार्थना करना सिखाया था, उसने कहा था अपने चेलों से कि हे पिता, जैसे स्वर्ग में तेरी इच्छा पूरी होती है वैसे इस पृथ्वी पर भी हो। तो आग में जाने से बेहतर है कि हम यहीं पर जीवित रहते हुए परमेश्वर की महिमा कर लें, ताकि न्याय के समय हमें आग में जाकर परमेश्वर की महिमा करना ना पड़े। तो आगे जब हम पढ़ते हैं परमेश्वर के वचन में, अपने में नमक रखो, मरकुस नौ अध्याय पचास आयत, अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो। देखिए, हमारे जीवन में प्रेम होना बहुत ज़रूरी है। ये नमक हमें हमारे जीवन में प्रेम लेकर आएगा। ये नमक, अपने में नमक रखो मतलब अपने में परमेश्वर का वचन रखो। तो हम जब इस वचन को अपने हृदय में रखेंगे तो हम परमेश्वर के योग्य अपने जीवन को बिताएंगे। और यहाँ पर परमेश्वर का वचन एक और गहरा बात कह रहा है, आपस में मेल मिलाप से रहो।
तो इसके दो भाग हैं मेल मिलाप। तो पहला ये है, परमेश्वर का वचन हमें प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर से मेल कराता है। हमारा मेल प्रभु यीशु मसीह के द्वारा हुआ है परमेश्वर से। और दूसरा ये है मिलाप। जब हम प्रभु के वचन को जानेंगे, प्रभु के वचन को अपने हृदय में अधिकाई से बसाएंगे, तो ये महान परमेश्वर का वचन हमें मिलाप कराना सिखाएगा। हम भी लोगों के जीवन को प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर से मिलाप कराएंगे। इसलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है कि अपने में नमक रखो, मतलब परमेश्वर के वचन को रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो। जहाँ तक हमारी कोशिश ये होनी चाहिए कि हम हमेशा परमेश्वर के साथ मेल रखें और दूसरा जो अन्य लोग हैं उनके जीवन को हम प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर से मिलाप कराएं। इसके एक उदाहरण और भी है। एक धनवान व्यक्ति था। जब हम लूका रचित सुसमाचार और उसका सोलह अध्याय में पढ़ते हैं, सोलह अध्याय और उसका उन्नीस से सत्ताईस आयत तक में, तो एक धनवान व्यक्ति था जिसने कभी भी अपने जीवन में महान परमेश्वर को महिमा नहीं दिया, कभी भी परमेश्वर का भय नहीं माना, कभी भी उसने अब्राहम पिता को याद भी नहीं किया। लेकिन जब वो मरा और गाड़ा गया, अच्छा दूसरा बात यह भी है कि उस धनवान के जूठन से निर्धन लाजर खाया करता था। एक निर्धन लाजर था, वो भिखारी था, कंगाल था, वो धनवान व्यक्ति का जूठन खाता था, लेकिन उसमें एक अच्छा ये था, अच्छा देखिए परमेश्वर का वचन बहुत अच्छा है, नमक तो अच्छा है, मतलब परमेश्वर का वचन अच्छा है। वो निर्धन लाजर परमेश्वर का भय मानता था, परमेश्वर से प्रेम करता था। बेशक उसके जीवन में कंगाली था, भिखारीपन था, लेकिन वो परमेश्वर का भय मानता था, परमेश्वर से प्रेम करता था। उसने परमेश्वर से कभी भी ये शिकायत नहीं किया कि परमेश्वर तूने मुझे कंगाल या भिखारी क्यों बनाया। बस वो परमेश्वर से प्रेम करता था, परमेश्वर का भय मानता था, ये उसके लिए बहुत था। वो जिस धनवान का जूठन खाता था, उसके ड्योढ़ी पर रोज जाकर वो बैठा करता था, उसे छोड़ देते थे उसके घर के लोग, और जो जूठन वो खाता था उसको कुत्ते भी खाते थे, और वो कुत्ते निर्धन लाजर के उसके घाव को भी चाटते थे। और वो निर्धन लाजर मर गया और वो धनवान व्यक्ति भी मर गया। और वो धनवान व्यक्ति जीवन में कभी भी परमेश्वर का भय नहीं माना, कभी भी परमेश्वर से प्रेम नहीं किया, कभी भी परमेश्वर से प्रार्थना नहीं किया। लेकिन दोनों के मरने के पश्चात धनवान को आग की पीड़ा में डाला गया, जहाँ सिर्फ कष्ट कष्ट पीड़ा ही पीड़ा था। और निर्धन लाजर शांतिदायक स्थान में गया, सुकूनदायक स्थान में गया, अब्राहम पिता के पास।
तो वो धनवान व्यक्ति जब निर्धन लाजर को देखता है तो ताजुब हो जाता है और वह अब्राहम से विनती भी करता है कि हे पिता अब्राहम, निर्धन लाजर को भेजकर, मतलब लाजर को भेज दे कि वो अपनी उंगली का सिरा पानी में भिगोकर मेरी जीभ को ठंडी करे, क्योंकि मैं इस ज्वाला में तड़प रहा हूँ। तो अब्राहम पिता उनसे साफ साफ कह देता है कि उस पार का व्यक्ति इस पार नहीं आ सकता, इस पार का व्यक्ति उस पार नहीं जा सकता। और वो कहता है कि तूने जीवन भर सुख भोगा है, तूने कभी भी परमेश्वर का भय नहीं माना, तो आज तू दंड पा रहा है। तो वो धनवान व्यक्ति जिसने कभी भी परमेश्वर का भय भय नहीं माना, परमेश्वर से प्रेम नहीं किया, आग में तड़प रहा है आज भी। तो वो कब जाकर परमेश्वर से प्रार्थना करने लगा, कब जाकर परमेश्वर के बारे में जाना, कब जाकर परमेश्वर परमेश्वर की सच्चाई के बारे में जाना? आग में जाकर। इसलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है कि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। मतलब जितने लोग परमेश्वर का आज भय नहीं मानते, परमेश्वर से प्रेम नहीं करते, परमेश्वर का कोई जिक्र नहीं करते अपने जीवन में, पवित्र परमेश्वर का अपने होठों में नाम नहीं लेते, पवित्र परमेश्वर की महिमा के लिए गीत नहीं गाते, पवित्र परमेश्वर को अपने जीवन में पहला स्थान नहीं देते, वो नर्क की आग में पड़े होकर रात दिन परमेश्वर की दुहाई देंगे, परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे। पर वो समय उन लोगों को वचन नहीं सुनाया जाएगा, लेकिन ऑटोमेटिक वो नमकीन पना जाएगा। <clears throat> इसलिए परमेश्वर का वचन कह रहा है कि हर एक जन आग से नमकीन किया जाएगा। तो आज हमारे पास समय है कि इस वचन को अपने हृदय में बसा लें, ताकि हमारा जीवन नमकीन हो सके। जैसे कि यहाँ पर परमेश्वर का वचन कहता है कि अपने में नमक रखो और आपस में मेल मिलाप से रहो। तो आज के बाइबल स्टडी में बस इतना ही। महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें। आमीन।